अफवाह फैलाने वालों पर नकल अध्यादेश के तहत कार्रवाई, मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी। पटवारी भर्ती में एक लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों का शामिल होना बड़ी बात है। कई लोगों ने परीक्षा को संदेहास्पद बनाने के भरसक किए प्रयास। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि भर्ती परीक्षाओं को लेकर अफवाह फैलाने वालों के खिलाफ भी नकल अध्यादेश के तहत कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि कुछ लोगों ने पटवारी भर्ती परीक्षा को संदेहास्पद बनाने के भरसक प्रयास किए। सचिवालय में सोमवार को मीडिया से बातचीत के दौरान मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि पटवारी भर्ती परीक्षा में एक लाख तीन हजार भाई बहनों ने भाग लिया है। मैं सभी को भविष्य के लिए शुभकामनाएं देता हूं। लोक सेवा आयोग और जिला प्रशासन भी बधाई के पात्र हैं। छह नए पुलिस थानों और बीस चौकियों का यहाँ पर उद्घाटन हुआ है। प्रदर्शनकारी बेरोजगारों पर पांचवां मुकदमा दर्ज। भर्ती परीक्षाओं में धांधली के खिलाफ प्रदर्शन करने वाले बेरोजगारों के खिलाफ पुलिस लगातार मुकदमे दर्ज कर रही है। शहीद स्मारक पर धरना दे रहे युवाओं के खिलाफ मुकदमा दर्ज, युवक फिर भी डटे। बेरोजगारों की रिहाई की मांग, धारा 144 के उल्लंघन में चार नामजद और 50-60 अन्य को बनाया आरोपी। केस डायरी के साथ नहीं पहुँची पुलिस, बॉबी पवार समेत सात की जमानत पर सुनवाई टली। तो बॉबी भाई की यहाँ पर जमानत की सुनवाई टल गई है। पत्थरबाजी और उपद्रव के आरोपी बॉबी पवार समेत सात युवाओं की जमानत पर सुनवाई एक दिन के लिए टल गई है। सोमवार को पुलिस कोर्ट में केस डायरी लेकर नहीं पहुँची थी। इसके लिए पाँच दिन का समय मांगा था, लेकिन कोर्ट ने सिर्फ एक दिन की मोहलत देते हुए विवेचक को केस डायरी के साथ मंगलवार सुबह ग्यारह बजे उपस्थित होने के निर्देश दिए। तो आज सुबह ग्यारह बजे उपस्थित होने के निर्देश यहाँ पर दिए हैं। बॉबी समेत तेरह आरोपी युवाओं की जमानत के लिए ग्यारह फरवरी को सीजीएम कोर्ट में भी अर्जी दी गई थी। तेरह सौ सत्तावन राजस्व गांव पुलिस के हवाले, कैंची धाम में बनेगी अस्थायी चौकी। तो ये क्षेत्र हैं शामिल। छह पुलिस थानों के छह सौ इकसठ गांव और बीस चौकियों में छह सौ छियानबे गांव शामिल हैं। नए पुलिस थानों के अधीन पौड़ी में थाना बनेगा। पौड़ी में थाना यमकेश्वर, टिहरी में थाना छाम, चमोली में थाना घाट, नैनीताल में थाना खनस्यू, अल्मोड़ा में थाना देघाट एवं धौलचीना शामिल है। और बीस नई चौकियां यहाँ पर खुल रही हैं। देहरादून में लाखा मंडल, पौड़ी के बीरोखाल, टिहरी के गजा में कांडीखाल, चमियाला और चमोली में नौटी, नारायणबगड़, उर्गम, रुद्रप्रयाग में चोपता, दुर्गाधार, उत्तरकाशी इनमें सांकरी एवं धौतरी, नैनीताल में ओखलकांडा और धानाचुली और हैडाखान और धारी में, अल्मोड़ा में मचखाली, जागेश्वर, भौनखाल और चंपावत में बाराकोट ये शामिल हैं।